बीजेपी समझा रही ती विपक्ष को नेतिकता उदर कॉंग्रेस के एक नेता ने खोल दिये धागी बीजेपी के नेता नूचे पाकर भागी मनिपूर मामले पर बीजेपी का पक्ष लेना एक एंकर को पड़ा भारी सरकारी चैनल के नाम पर अपनी ख्यादी बटोर चुके एक चैनल ने बड़ी फुरसत के साथ विपक्ष को घेरने के लिए चमजमाती चमचमाती लाइट के बीच एक प्रोग्राम आयोजित किया फुल तैयारी थी कि भाई जो काम साहे और उनके कारंदे सड़क से लेकर संसक तक नहीं कर पा रहे हैं वो काम हम करके दिखाएंगे डिबेट शुरू करेंगे मनीपुर से लेकिन खीच कर ले जाएंगे पस्चिम बंगाल, 36 गड़ और राजिस्था इतनी दुर्दांत घटना होती है मनीपुर के अंदर और उसके बाद ये कहा जाता विपक सरकार सदन को नहीं चलने देना चाहता शर्मानी चाहिए देश के प्रधान मंतरी को देश का दुरभाग गहे, एक कायर प्रधान मंतरी देश को मिला और एक कायर सरकार मिली, एक निकम मिल सरकार साहिब की चनल वंदना में कितना डूबा हुआ था चैनल उसका प्रधर्शन उसने उपर लिखी हुई लाइन से कर दिया जिसे चिंता बस इस बात की थी कि साहिब को संसद में बोलने क्यों नहीं दे रहे जो अपनी पीट थप थपाने के लिए तैयार किया था, साहिब ने खर रहा, उसे विपक्ष पढ़ने क्यों नहीं दे रहा लेकिंगे जैसे ही डिबेट शुरू ही, कॉंग्रेस के प्रवक्ता ने थागे खोल कर रहे अपना भूत मजबूत करते घूम रहे थे और मनिपूर जल रहा थे, मेरा भूत सबसे मजबूत और मैं एक अकेला सब पर भारी मनिपूर ने पूरे देश के अंदर नहीं, पूरे विश्व के अंदर हिंदुस्तान की नाग को कटवा दिया कॉंग्रेस के प्रवक्ता अलोक शर्मा ने पड़ी तलीनिता के साथ सरकारी देपर पड़ी बेशर्मी की चमडी को उधेड दिया पताया कि मनिपूर पर साहिब चुपी सादिर है और आरोग विपक्ष पर कि वो संसत चलने नहीं देना चाहता इतनी दुर्दांत घटना होती है मनिपूर के अंदर और उसके बाद ये कहा जाता विपक्ष सरकार सदन को नहीं चलने देना चाहता शर्मानी चाहिए देश के प्रधान मंतरी को आप अपना भूठ मजबूठ करते घूम रहे थे और मनिपूर जल रहा थे मेरा भूठ सबसे मजबूठ और मैं एक अकेला सब पर भारी मनिपूर ने पूरे देश के अंदर नहीं पूरे विश्व के अंदर हिंदुस्टान की नाथ को कटवा दिया मैं पीच्छे पैटे तर्शक भी तालिया बजाने लगे कि कम से कम आज मौका मिला गाल बजाने वालों को तालियों से जवाब देने तो जैसे जैसे कॉंग्रेस के प्रवक्ता बीजेपी की एक-एक हरकत को खोल रहे थे वैसे वैसे जनता भी खोल कर साथ दे रही है कि अब बरदाश्त नहीं होगा देश के प्रधान मंत्री की नींद जग तूटी दो दिन पहले जब सुप्रीम कोट ने दस बजे उसका संग्यान ले लिया जारा बजे आए और आकर भी विपक्स पर ठीकरा भोड़ कर चले गए एक सो चालीस करोड लोग शर्मसार है उनका सीम शर्मसार नहीं है वो तो कहरा सैकडों घटनाए हो गई है ऐसी सैकडों घटनाए हुई है लेकिन सीम फिर भी सीम बना हुआ है हालात यह हो गए कि बीजेपी प्रवक्ता की बोलती बंद हो गई सांसे उख़णने लगी उधर मैड़म एंकर भी समझ नहीं पाई कि साहेब के दोलारे प्रवक्ता को कैसे बचाया जाए मतलब बड़ी उम्मीद के साथ प्रोग्राम शुरू किया था अंत दुख़त हुआ स्पेशल डैस्क दकंटा